आप डिजिटल रुपिया को इस्तमाल करना चाहते हैं वो भी अपने फॉन में तो इस वीडियो को देखने के बाद आप भी रेजिस्टेशन कर पाएंगे क्योंकि इस अप्लिकेशन से आप यहां पे देख सकते हैं मेरा जो सीम वेरिफिकेशन बिल्कुल सक्सेस्फुली हो सकते हैं और यहां से हम डीजिटल रुपिया को इस्तमाल कर पाएंगे यहां चाहते हूं पर रेजिटेशन करने के लिए आपको दॉटन लिंकर ुठेशन लिंक बाक्स में इस application को हम यहां पर open कर लेते हैं और इंटर वाले option पर हम click कर देते हैं accept वाले option पर चलिए click कर देते हैं इसके बाद यहां पर next वाले button पर click करेंगे तो यहां पर जो है start registration का एक option खुलेगा तो यहां पर आप click कर देंगे उसके लोग लगा सकते हैं तो चलिए हम यहां पर फिंगर प्रिंट लोग लगा लेते हैं और और यहां पर OK वाले option पर हम क्लिक कर देते हैं, इसके बाद यहां पर आप अपना नाम इंटर करेंगे, तो चलिए हम यहां पर नाम इंटर कर देते हैं, इसके बाद continue वाले option पर क्लिक करेंगे, फिर से continue वाले option पर आप क्लिक करेंगे, ऐसा करने के बाद यहां पर आप जो है वाले निसान पे आपको किलिक कर देना है ऐसा करने के बाद यहां पर वाली में को क्लिक करेंगे और यहां पर बता जाता है कि अगर आपके पास ऑपस्थ फिर्श्ट बैंक का खाता नहीं है तो आप आप City फिर्ष्ट बैंक का डिजिटल रूपी अप्लिकेशन को इस्तमाल नहीं कर पाएंगे लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ यह टेंपरोरी है हलाकि अभी तक आठी बैंकों को परमिशन मिला है डीजिटल रुपिया एप्स लॉंच करने का जिसे की सब्सक्राइब का एक हुआ अपको बताता रहूंगा और भी बैंकों के द्वारा मुझे जनकारी मिलता है तो मैं आपको जरूर बताओंगा तब तक के लिए वीडियो को लाइक कर दिजे और चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब करके बैल आकन को दमा दिजे और टेलिग्राम को जोएन जरूर कर लिजे क्योंकि पहले हम टेलिग्राम चैनल पे ही अपडेट दे देते हैं